हमारी बात चल रही थी hip joint के ऊपर एंड hip joint में हम आपसे बात कर रहे थे second point of hip joint जो कि है ligaments. एंड देखिए इसके जस्ट पहले वाली वीडियो में हमने आपको कुछ ये बना के दिखाया था एंड हमने बताया था कि सेकंड पॉइंट सेकंड पॉइंट है ligaments, second point ligaments. Ligaments of hip joint को हम तीन पार्ट में पढ़ते हैं, इंट्रा कैप्सुलर, कैप्सुलर और एक्स्ट्रा capsular ligament. एंड इसके जस्ट पहले वाली वीडियो में हमने आपसे सारे के सारे वन टू थ्री इन तीनों के तीनों इंट्रा capsular ligament की बात कर ली थी। एंड इन this video हम आपसे बात करेंगे capsular ligament जो कि है हमारे फोर्थ नंबर का लिगामेंट। देखिए ना, one two three fourth, fourth यानी कि capsular ligament of hip joint. तो देखिए यहाँ पर मेरा हेडिंग है नंबर फोर, फोर यानी कि ligaments में भी चौथा लिगामेंट, ligaments में भी चौथा लिगामेंट जिसका नाम है capsular ligament. ओके, तो देखिए यहाँ पर मैंने बताया था कि capsular ligament, इसके हम टोटल यहाँ पर फोर पॉइंट डिस्कस करेंगे या फिर इसे हम चार पॉइंट के अंदर देखेंगे। तो one two three and four. Okay, तो फोर पॉइंट के अंदर पूरा डिस्कस करेंगे। तो आते हैं हमारा थ्योरेटिकल पोर्शन पर। तो देखिए मैं पहले के पहले आपको capsular ligament के पूरे के पूरे one two three and four in are four theoretical point के बारे में बताऊंगा एंड then फिर इसकी एक एक लाइन को हम बोन्स से या फिर रियल hip joint से एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर जो भी लिखूंगा थ्योरेटिकल पोर्शन उसमें से कुछ भी रटने का नहीं है। अगर आपने इसे रियल हिप बोन पर, रियल हिप बोन और फीमर पर अप्लाई कर लिया या फिर आपने रियल में इसे hip joint पर अप्लाई कर लिया ना, तो आपको ये चीज़ें समझ में आएगी। आप सोचोगे कि यार रटने का तो कुछ है ही नहीं। ओके, तो कोई ना, पहले थ्योरेटिकल पोर्शन देखते हैं, then फिर हम बोन्स पर अप्लाई करेंगे, रियल hip joint पर अप्लाई करेंगे। तो आते हैं यहाँ पर। तो देखिए अटैचमेंट्स, यस, ligaments क्या करते हैं, ligaments बोन को बोन से जोड़ते हैं, जबकि टेंडन क्या करते हैं, मसल को बोन से जोड़ते हैं। तो ऑफ कोर्स यहाँ पर लिगामेंट है तो ऑफ कोर्स बोन से बोन को जोड़ेगा। तो यहाँ पर हमारी कौन सी बोन्स है, यहाँ पर हमारे hip joint में एक तो है हिप बोन, एक है फीमर बोन। तो ligaments वो होते हैं जो इन दोनों बोन को जोड़ेंगे। तो ऑफ कोर्स इसके पढ़ने हैं सबसे पहले अटैचमेंट capsular ligament के। तो वहीं इस लिगामेंट का एक पार्ट जिस बोन से अटैच होगा उसे बोलते हैं हिप बोन एंड दूसरा part this is attach to femur, तभी तो ये बोन से बोन को जोड़ेगा, hip bone to femur. Okay, ये हो गया। अब हमें देखना है कि capsular ligament हमारे हिप बोन में भी कहाँ पर अटैच होता है। तो आप खुद सोचिए यार, मैं हिप बोन में भी बात कर रहा हूँ स्पेशली hip joint की। तो ऑफ कोर्स hip joint यहाँ पर है, जो एसिटाबुलम है यही hip joint पे पार्टिसिपेट करता है, पूरी हिप बोन तो करती है नहीं। ओके, तो hip joint के जो आसपास वाला एरिया है, मतलब मोटी मोटी बात ध्यान रखना कि जो एसिटाबुलम है ना, इसके जो आसपास का एरिया है ना, इस सारे एरिया से क्या कनेक्ट होगा हमारा capsular ligament. तो देखिए इन तीन पॉइंट्स के अंदर मैंने वही एसिटाबुलम के आसपास की चीज़ें ही लिख रखी हैं।
ओके, देखिए ये बात ध्यान रखना, एक बात मैंने यहाँ पर बताया था ना आपको, इंट्रा capsular ligament मतलब अभी हम अंदर है। ओके, then capsular ligament यानी कि थोड़ा बाहर आए, एंड एक्स्ट्रा capsular ligament यानी कि पूरा ही बाहर आ गए, इस सीक्वेंस में है ये। ओके, तो हमें एसिटाबुलम के आसपास की चीज़ों से हमारा capsular ligament हिप बोन से जोड़ना है। तो अब आसपास क्या चीज़ होती है? यस, एसिटाबुलर लेब्रम। देखिए ना ये क्या है, पूरी की पूरी हमारी एसिटाबुलर मार्जिन, और इसी एसिटाबुलर मार्जिन से क्या अटैच होता है हमारा एसिटाबुलर लेब्रम। तो देखिए सेकंड पॉइंट क्या है, एसिटाबुलर मार्जिन, और इसी एसिटाबुलर मार्जिन से हमारा एसिटाबुलर लेब्रम अटैच होता है। तो जो हमारा capsular ligament है वो हिप बोन की, हिप बोन में जो एसिटाबुलर लेब्रम होता है उससे अटैच नहीं होता है, एसिटाबुलर लेब्रम से थोड़ा आउटर, हल्का सा बियॉन्ड बाहर की तरफ अटैच होता है, हल्का सा बियॉन्ड बाहर की तरफ अटैच होता है। एंड ऑफ कोर्स देखिए एसिटाबुलर मार्जिन और एसिटाबुलर लेब्रम नियर अबाउट एक ही बात है यार, क्योंकि मार्जिन से लेब्रम अटैच होगा तो ऑफ कोर्स यहाँ पर भी वही बात लिखी है कि एसिटाबुलर मार्जिन से बियॉन्ड, इससे थोड़ा दूर अटैच होता है, बियॉन्ड यानी कि दूर, एसिटाबुलर लेब्रम से आउटर यानी कि थोड़ा बाहर। ओके, तो ओवरऑल बात यह है कि एसिटाबुलर मार्जिन या बोल दीजिए एसिटाबुलर लेब्रम, इससे थोड़ा दूर की तरफ अटैच होता है हमारा पूरा का पूरा capsular ligament हिप बोन से। एंड तीसरा क्या है, ट्रांसवर्स एसिटाबुलर लिगामेंट। यस, अब आप खुद सोचिए यार सर यहाँ पर क्या आते हैं, this is acetabular notch. Acetabular notch को फुलफिल करने के लिए क्या होता है, ट्रांसवर्स एसिटाबुलर लिगामेंट, जो कि हमने इंट्रा capsular ligament में पढ़ा था, इसके जस्ट पहले वाली वीडियो में बात की थी ना यार। देखिए ये सारे चार्ट्स आपको ध्यान होने चाहिए, मैं इसकी बात कर रहा हूँ ट्रांसवर्स एसिटाबुलर लिगामेंट की। ओके, तो ऑफ कोर्स सर अब इसके बियॉन्ड या फिर इसके आउटर कहाँ पर अटैच होगा, इसके आउटर तो कुछ है ही नहीं। चलो यार ये एसिटाबुलर मार्जिन है तो इसके आउटर मैंने यहाँ मान लिया, चलो मैं दिखा देता हूँ, इसके आउटर मैंने यहाँ मान लिया, चलो ठीक है सर यहाँ मान लिया, ये पूरा हमारे आउटर हो गया। ओके, पर सर यहाँ पर कौन, यहाँ पर कौन सा आउटर होगा, तो देखिए वही जो यहाँ पर है, यहाँ पर है ना एसिटाबुलर नोच पे एसिटाबुलर नोच, और यहाँ पर क्या होता है ट्रांसवर्स एसिटाबुलर लिगामेंट। तो यहाँ पर हमारा जो लिगामेंट है वो आउटर साइड अटैच नहीं होता है, कहाँ अटैच होता है, सीधे ही हमारे ट्रांसवर्स एसिटाबुलर लिगामेंट से अटैच होता है। ओके, I hope आप समझ रहे होंगे। तो ये पूरा का पूरा है ना, इसके लिए तो क्या बोलेंगे, ये पूरा का पूरा, अभी मैं जहाँ उंगली घुमा रहा हूँ इस पूरे के पूरे के लिए हम बोलेंगे, इस पूरे के पूरे के लिए जहाँ मैं भी पेंसिल घुमा रहा हूँ इस पूरे के पूरे के लिए क्या बोलेंगे, ये दोनों बातें, एसिटाबुलर मार्जिन और एसिटाबुलर लोब्रम लेब्रम के बियॉन्ड या आउटर। एंड यहाँ पर क्या बोलेंगे, यहाँ पर बोलेंगे हम ट्रांसवर्स एसिटाबुलर लिगामेंट, जो कि जो कि हमारे एसिटाबुलर नोट्स को कवर करता है, उससे ही डायरेक्ट हमारा capsular ligament अटैच होता है हिप बोन से। ओके, I hope आप समझ गए होंगे। देखिए रटना मत। ओके, अब आते हैं इस पर फीमर पर। तो देखिए वही फीमर, फीमर में ये क्या है, this is the head of femur, और मैंने बोला कि capsular ligament हमारे इसके जस्ट पास वाली चीज़ों से ही अटैच होगा। अब इसके पास क्या होती है, देखिए इसके पास आपको पता होगा अगर आपने फीमर पढ़ा हो, फीमर को तीन पार्ट में पढ़ते हैं ना, upper end, shaft and lower end. तो अपर एंड में जो हेड है, हेड के पास क्या होता है, नेक, नेक के पास क्या होती है, Intertrochanteric line and intertrochanteric crest. देखिए ये क्या है, दिस इज ग्रेटर ट्रोकेंटर, और ये क्या है, दिस इज लेसर ट्रोकेंटर। दिख ही रहा है बड़ा वाला ग्रेटर, दिस इज लेसर। आपने अगर हमारी हिप बोन देखी हो तो, सॉरी फीमर देखी हो तो, तो ग्रेटर ट्रोकेंटर लेसर ट्रोकेंटर दोनों ट्रोकेंटर के बीच की जो लाइन होगी उसे क्या बोलेंगे हम, इंटरट्रोकेंट्रिक। ओके, दोनों ट्रोकेंटर के बीच अगर कोई लाइन खींच दी तो इंटरट्रोकेंट्रिक, इधर भी कोई लाइन खींच दी, देखिए this is greater trochanter lesser trochanter, this is intertrochanteric. Okay, तो आगे की साइड होती है इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन, इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन जो होती है एंटीरियर साइड, और पीछे की साइड क्या होती है, intertrochanteric crest, posterior side. Okay, ये हो गया। तो हमारा जो capsular ligament है वो आगे की साइड तो मतलब फीमर में आगे की साइड इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन से अटैच होता है, देखिए ना एंटीरियर साइड इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन से अटैच होगा, एंड पीछे की साइड इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट से अटैच नहीं होता है, इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट के वन सेंटीमीटर मीडियल अटैच होता है। तो दिस इज इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट। इससे हम मीडियल साइड जाएंगे, मीडियल साइड यानी कि नेक फिर हेड। देखिए ना यार, अगर मैंने इसको ऐसे लगा दिया तो दिस इज लेटरल, ओके, ये क्या होगी मीडियल, तो लेटरल टू मीडियल जाएंगे तो पहले क्या आएगी नेक, फिर क्या आएगी हेड। तो ऑफ कोर्स इंटरट्रोकेंट्रिक क्रेस्ट से जो मैंने ये लाल लाइन लाइन खींच रखी है ये क्या है, this is near about one centimetre medial to intertrochanteric crest. तो इस लाल वाली लाइन से हमारा capsular ligament अटैच होता है। ओके, आई होप आप समझ रहे होंगे। तो ये पूरा का पूरा हो गया हमारा अटैचमेंट। ओके, देखिए रटना मत, कोई भी कंफ्यूजन हो बता देना। अब आते हैं सेकंड सेकंड पॉइंट पर। इसमें पढ़ने हैं फाइबर्स। तो इसमें टू टाइप के फाइबर्स होते हैं टोटल, एक होते हैं आउटर फाइबर, एक होते हैं इनर फाइबर, मतलब सबसे बाहर वाले और अंदर वाले। Outer fibres these are longitudinal fibres, best develop antero superior. And तीसरा पॉइंट क्या है, रिफ्लेक्ट अलोंग फीमर नेक, जिन्हें हम बोलते हैं रेटिनाकुला। एंड रेटिनाकुला किसके लिए होती है, ब्लड वेसल्स इंटर, मतलब रेटिनाकुला के थ्रू हमारे फीमर हेड में ब्लड वेसल्स इंटर करती है and supply neck and head of femur. Okay, देखिए सारी बात करते हैं, अभी आते हैं इस पर। तो देखिए ये हो गया ऐसे कैसे है, मैंने बोला कि outer fibres these are longitudinal, of course लंबे लंबे होंगे, मतलब ऐसे ऐसे होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल होते हैं, ऐसे लंबे लंबे होते हैं। Okay, longitudinal best develop antero superior, yes. देखिए ये है हमारा एंटीरियर, देखिए ना यार एनाटॉमिकली ये क्या है, प्यूबिस सिम्फाइसिस, तो दिस इज एंटीरियर। तो एंटीरियर सुपीरियर मतलब यहाँ पर, मतलब इस साइड हमारे जो लॉन्गिट्यूडनल फाइबर्स हैं वो बेस्ट डेवलप होते हैं, जहाँ पर मैंने अभी मेरी फिंगर रख रखी है। देखिए ना सुपीरियर साइड हो गया ना, ओके, देखिए यहाँ पर सुपीरियर साइड होगा, यहाँ पर इंफीरियर साइड होगा, तो एंटीरियर सुपीरियर बेस्ट डेवलप होते हैं। And reflect along femur neck, देखिए आते हैं फीमर पर, फीमर नेक की बात हो रही है तो this is the femur head, यहाँ पर मैंने हाथ घुमाया है, this is femur head, this is femur neck जहाँ पर मैंने पकड़ रखा है अभी, and this is greater trochanter lesser trochanter. Okay, और ये पूरा का पूरा क्या हो गया, this is the upper end of femur.
तो दिस इज़ नेक। अब देखिए नेक को अगर आप ऐसे देखो तो आपको देखिए यहाँ पर बहुत सारे छेद दिख रहे होंगे। देखिए बहुत सारे छेद दिख रहे होंगे। इन्हीं छेद को हम क्या बोलते हैं? इन्हीं छेद को बोलते हैं रेटिनाकुला। ओके, एंड ये छेद कहाँ पर है? यस, ये छेद हमारे नेक पर भी है एंड नेक से हमारे हेड की तरफ जा रहे हैं। मतलब कि ये छेद है रास्ता नेक के अंदर जाने का और हेड के अंदर जाने का। तो इन्हीं छेद को क्या बोलते हैं हम? रेटिनाकुला, जो छेद आपको अभी ये दिख रहे हैं। और इन्हीं रेटिनाकुला के थ्रू हमारी ब्लड वेसल्स इंटर करती है नेक के अंदर और हेड के अंदर, और इन दोनों को सप्लाई करती हैं। देखिए आगे हम ब्लड सप्लाई बताएंगे। देखिए हमारा ब्लड सप्लाई वाला पॉइंट ये है, तब हम बताएंगे कि इन रेटिनाकुला के अंदर कौन कौन सी आर्टरी इंटर करती है। ओके, पूरी बात करेंगे हम आगे। ओके, अभी तो बस देख लो कि नेक को और हेड को ब्लड सप्लाई, नेक को और हेड को जो ब्लड वेसल जाती है वो जाती है रेटिनाकुला के अंदर से। तो वही लिख रखा है मैंने, रेटिनाकुला। देखिए फीमर नेक पर, नेक देखिए नेक ही तो है यार, नेक पर ये छेद है, इन्हीं छेद को बोलते हैं रेटिनाकुला। एंड इन्हीं के थ्रू हमारी नेक और हेड ऑफ फीमर को ब्लड सप्लाई होती है। Blood vessels enter supply neck and head of femur. आते हैं inner fibres, these are circular. Yes, ये हमारा hip joint है एंड जो इनर फाइबर्स होंगे वो होंगे सर्कुलर, ऐसे गोला गोला होंगे, ऐसे होंगे न्यू। ओके, मतलब ऐसे होते हैं इनर फाइबर्स, न्यू होते हैं सर्कुलर, ये गोला है ऐसे सर्कुलर टाइप के होंगे न्यू। ओके, ऐसे सर्कुलर होते हैं एंड सर्कुलर होते हैं form collar around femur neck. Yes, जो सर्कुलर होते हैं एंड सर्कुलर फाइबर्स भी जो फीमर नेक के अराउंड है वो कुछ ज़्यादा ही क्वांटिटी में होते हैं, उनका नंबर्स ऑफ सर्कुलेशन कुछ ज़्यादा ही होता है एंड उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं जोना ऑर्बिकुलरिस। ओके, सीधा ध्यान रखना, इनर फाइबर सर्कुलर होते हैं एंड ये सर्कुलर है, ये हमारे नेक के पास, फीमर नेक के पास कुछ ज़्यादा ही सर्कुलर होते हैं, मतलब क्वांटिटी ज़्यादा होती है, नंबर्स ऑफ सर्कुलेशन कुछ ज़्यादा ही होते हैं, जिसे हम बोलते हैं zona orbicularis. Okay, I hope आप समझ गए होंगे। तो ये हो गया। इसके बाद आते हैं नंबर थर्ड पॉइंट। मैंने बोला कि चार पॉइंट के अंदर बात करूंगा। पहला पॉइंट अटैचमेंट हो गया, सेकंड पॉइंट फाइबर्स हो गए, थर्ड पॉइंट पे आता है कैप्सूल। तो देखिए कैप्सूल में जो वही मैंने यहाँ पर क्या बताया था कि antero superior part best develop होता है, आउटर फाइबर्स का antero superior part best develop होता है, और होना भी चाहिए ना यार, क्योंकि hip joint ये हमारे आ, मतलब बहुत ही इस हिप मतलब इस hip joint पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं बॉडी की, चलने के लिए, मतलब इतनी सारी जिम्मेदारी, चलने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके अलावा इसको बॉडी को एकदम सही पोस्चर पर भी रखना है, बंदा आगे गिरे ना, बंदा पीछे गिरे ना, अगल बगल ना गिरे। ओके, तो इस पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं hip joint के ऊपर। तो वही एंटीरियर सुपीरियर, एंटीरियर सुपीरियर। तो कैप्सूल का जो कैप्सूल को हम दो पॉइंट में पढ़ेंगे, एंटीरियर सुपीरियर पार्ट मतलब आगे वाला और ऊपर वाला, एंड पोस्टीरियर इंफीरियर मतलब पीछे वाला और नीचे वाला। ओके, तो anterior superior part this is thick, बहुत ही मोटा होता है, फिर्मली अटैच मतलब एकदम टाइटली अटैच होता है। ओके, तो ये एकदम टाइटली अटैच होगा। And maximum tension in standing position, yes आपको सोचिए ना यार, मतलब मैक्सिमम टेंशन मतलब मैक्सिमम खिंचा हुआ होता है जब कोई बंदा स्टैंडिंग खड़ा हुआ खड़ी हुई पोजीशन पर होता है, जब बंदा अपने पैरों पर खड़ा हुआ होता है। देखिए आप इन बोन्स को ऐसे एनाटॉमिकल पोजीशन पर रख के देखना, आपको पता लग जाएगा कि अगर बंदा कोई खड़ा है ना तो जो हिप बोन है और ये है, ये ऐसे दूर भागेंगे, ऐसे दूर भागेंगे। तो ऑफ कोर्स इन स्टैंडिंग पोजीशन पर ये दोनों ऐसे दूर ना हो, तो इसीलिए हमने क्या किया, जो एंटीरियर सुपीरियर पार्ट है ना capsular ligament का, उसको एकदम मोटा बनाया ताकि बंदा एकदम स्टैंडिंग पोजीशन पर सही से खड़ा रह सके। देखिए आपके पास अगर बोन्स होना तो इसे एकदम रियल में जैसे बंदा खड़ा होगा ना तो उस हिसाब से इन दोनों बोन्स को ऐसे खड़े करना, एंड then फिर आपको पता लग जाएगा कि anterior superior part of capsular ligament इतना थिक क्यों है, इतना टाइटली अटैच क्यों है, और स्टैंडिंग पोजीशन पर इतना टाइटली इतना टाइटली खिंचा हुआ क्यों होता है। ओके, आप सब समझ जाओगे, रटने का नहीं है। Then posterior inferior part, yes just posterior inferior part, yes just इसका अपोजिट होगा, थिक थिन फिल्मली एडहेरेंट मतलब टाइटली अटैच होता है, दिस इज लूजली अटैच, एकदम कम लूजली अटैच होता है। और यस ऑफ कोर्स होना भी चाहिए ना यार, इसका कोई काम, काम है लेकिन कम काम है। ओके, तो ये हो गया थर्ड पॉइंट कंप्लीट। अब आते हैं फोर्थ पॉइंट पर, साइनोवियल मेम्ब्रेन। देखिए साइनोवियल मेम्ब्रेन, इसमें बस यूँ देखना है कि साइनोवियल मेम्ब्रेन हमारे hip joint को कहाँ कहाँ से कवर करती है। तो यार बहुत कॉमन सी बात है। पहली बात तो ये कि ये क्या थी, this is this is lunate surface. देखिए ना ये पूरी की पूरी जहाँ मैं अभी अंगूठा घुमा रहा हूँ, दिस इज़ द, देखिए ये है पूरी की पूरी जहाँ मैं भी अंगूठा घुमा रहा हूँ, this is the lunate surface, जो कि पूरा सर्कल नहीं होती है, ऐसे हॉर्स शू शेप होती है। मैंने बताया था फीचर्स वाले पॉइंट में, देखिए फीचर्स वाले point lunate surface, this is horse shoe shape. तो देखिए हमारा hip joint के कौन से पार्ट आपस में आर्टिकुलेट करते हैं ये तो पता ही होगा ना। फर्स्ट पॉइंट फीचर्स में देखना, मैंने बताया था कि ल्यूनेट सरफेस एंड फीमर का हेड ये दोनों आपस में आर्टिकुलेट करते हैं, यानी कि चिकने चिकने वाले पार्ट, ये वाला पार्ट बिल्कुल चिकना है तो दिस इज़ फीमर हेड, और ल्यूनेट सरफेस जो कि ये हॉर्स शू शेप है, ये दोनों आपस में आर्टिकुलेट करते हैं। तो ऑफ कोर्स इन दोनों जगह पर हमारी साइनोवियल मेम्ब्रेन कवर नहीं करती हैं। तो इन दोनों को छोड़कर कैप्सुलर, इन दोनों को छोड़कर कौन कौन सी, head of femur and lunate surface, इन दोनों को छोड़कर जो भी हमारे अंदर का माल बचाना capsular ligament के अंदर, मतलब कि head of femur and lunate surface, इन दोनों को छोड़कर ये पूरा का पूरा मेरा हाथ क्या है, capsular ligament. तो इन दोनों को छोड़कर capsular ligament का अंदर का जितना भी एरिया है ना, उन सबको कवर करती है हमारी साइनोवियल मेम्ब्रेन। तो कौन कौन बचा, तो देखिए सबसे पहले मैंने बोला कि एंटीरियर ट्रोकेंटिक लाइन से अटैच होता है हमारा capsular ligament, तो ऑफकोर्स हमारे नेक का थोड़ा बहुत पार्ट बचा, तो नेक के थोड़े बहुत पार्ट को कौन कवर करती है, हमारी साइनोवियल मेम्ब्रेन। ओके, तो ये वाला लिख नहीं रखा, इसको भी लिख लेना। तो some part of neck, okay, neck को पूरा कवर नहीं करती, नेक फीमर नेक के सम पार्ट को कवर करती है synovial membrane. Then yes, fibrous capsule, fibrous capsule के इनसाइड, मतलब जो हमारा ये देखिए ना जो capsular ligament है, capsular ligament के लिए ही फाइब्रस कैप्सूल यूज किया गया है, या फिर ये कैप्सूल बोल दीजिए। तो ऑफ कोर्स जो हमारा पूरा का पूरा कैप्सूल होगा उसके अंदर वाली साइड को कवर करेगी। Then acetabular labrum, yes हमारा जो एसिटाबुलर मार्जिन है इस मार्जिन से क्या अटैच होता है, लेब्रम। तो इस लेब्रम की दोनों सरफेस, अंदर वाली और बाहर वाली, दोनों से अटैच हो, दोनों को कवर करती है हमारी synovial membrane. Then transverse acetabular ligament, yes this is transverse acetabular ligament, इसको भी कवर करती है हमारी synovial membrane. And round ligament, yes round ligament को भी कवर करेगी। मतलब यूँ कि कैप्सूल के अंदर, इसका पूरा का मतलब क्या है, साइनोवियल मेम्ब्रेन उन सभी चीज़ों को कवर करती है जो हमारे कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट होती हैं, except head of femur and lunate surface. Head of femur और ल्यूनेट सरफेस, इन दोनों को कवर क्यों नहीं करती, क्योंकि both are both articulate with each other, एकदम चिपके हुए होते हैं, तो यहाँ पर साइनोवियल मेम्ब्रेन होगी ही नहीं ना, ओके वही। And then last and final acetabular fossa, yes acetabular fossa मैंने बोला था कटोरी के अंदर मैंने पंद्रह बूंद पानी भर दिया, तो उस पानी का एरिया, उस वो पानी जितने कटोरे के एरिया को कवर कर रहा है उस एरिया को क्या बोलेंगे हम, acetabular fossa. And acetabular fossa में बहुत सारी सलवटें दिख रही है आपको यहाँ पर, तो दिस इज़ नॉट आर्टिकुलेट. अगर आर्टिकुलेट होता तो यहाँ पर सलवटें नहीं होती, बिल्कुल चिकना होता। मैंने बताया था फीचर्स वाले पॉइंट में, जो कि थी हमारा first point, features of hip joint, okay ये हो गया। एंड देखिए मैंने इसी को समझाने के लिए यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम ड्रॉ कर रखा है। ये तो देखिए दिस इज़ फीमर हेड, देखिए ऐसे ऐसे है, ऐसे मैंने इसको यहाँ दिखाया हुआ है। तो this is femur head, greater trochanter, greater trochanter, और ये हमारी शाफ्ट हो गई, ओके ये हो गया। तो देखिए और यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ये देखिए ना यार, अगर मैं इसे ऐसे करूँ और मैं इसका ऐसे डायग्राम ड्रॉ करूँ, ऐसे ही डायग्राम ड्रॉ किया गया है, तो यहाँ पर ये क्या होगी, दिस इज़ ल्यूनेट सरफेस. जो ये गोल गोल काली काली है ना, this is lunate surface, okay. तो ये लाल वाला और ये लाल वाला, this is head of femur and lunate surface. ये है ल्यूनेट सरफेस जो इतनी सी मैंने गोला कर रखी है, ये this is lunate surface, L U N यानी कि ल्यूनेट सरफेस। तो lunate surface और हेड ऑफ फीमर, इन दोनों को छोड़कर जितना भी एरिया हमारे, ये क्या है हरा हरा, दिस इज capsular ligament, या फिर बोल दीजिए capsular ligament, यस। तो दिस इज हरा हरा क्या है, this is capsular ligament, okay. तो lunate surface on head of femur यानी कि लाल लाल वाले दोनों पोर्शन को छोड़कर इस हरे लाल लाल मतलब capsular ligament के अंदर ल्यूनेट सरफेस और हेड ऑफ फीमर या फिर लाल लाल वाले दोनों जगहों को छोड़कर जितना भी एरिया है उन सबको कौन कवर करती है, हमारी साइनोवियल मेम्ब्रेन, ओके। तो अब कौन कौन बचा, चलो मैं चलो ढंग से दिखा देता हूँ आपको। ये क्या है, दिस इज Head of femur, this is neck, okay, और ये नीचे शाफ्ट हो गई, ओके, ये हो गया। देन यहाँ पर क्या होगी, this is lunate surface, okay, and इसके बाहर क्या होगा हमारा capsular ligament. देखिए ये ल्यूनेट सरफेस है एंड यहाँ पर क्या होगा, दिस इज हमारा लेब्रम, एसिटाबुलर लेब्रम, तो ये होगा हमारा, यहाँ पर भी होगा एसिटाबुलर लेब्रम। एंड यहाँ पर क्या होगा हमारा फोसा, ये फोसा ही तो होगा यार, देखिए ना यार, this is fossa, acetabular fossa, and यहाँ पर एसिटाबुलर लेब्रम, ऐसे ड्रॉ कर रहा हूँ मैं, this is acetabular labrum, then यहाँ पर फोसा होगा, देन यहाँ पर ट्रांसवर्स लिगामेंट होगा, and this is labrum, okay. And इसके बाद इसके बियॉन्ड हमारे एसिटाबुलर मार्जिन के बियॉन्ड क्या प्रेजेंट होता है हमारा capsular ligament, तो ये capsular ligament हो गया। एंड ये पूरा का पूरा क्या हो गया, एसिटाबुलर मार्जिन के beyond this is capsular ligament, okay. तो तो इसको इस लाल लाल वाले, this is head of femur, head of femur and lunate surface, इन दोनों को छोड़कर, यानी कि लाल लाल वाले दोनों को छोड़कर पूरे को कौन कवर करती है हमारी साइनोवियल मेम्ब्रेन। यानी कि क्या हो गया, नेक का आ, हमारी नेक ऑफ फीमर का थोड़ा बहुत पार्ट हो गया, ओके। उसके बाद नेक ऑफ फीमर का थोड़ा बहुत पार्ट हो गया, उसके बाद क्या हुआ हमारा पूरा का पूरा फाइब्रस कैप्सूल हो गया। देखिए ना, फाइब्रस कैप्सूल की अंदर वाली सरफेस, अंदर वाली सरफेस हो गई ना, अंदर वाली, okay. Then this is acetabular labrum, acetabular labrum की दोनों सरफेस, बाहर वाली और अंदर वाली दोनों सरफेस हो गई। देन उसके बाद ल्यूनेट सरफेस नहीं होती है, यहाँ पर क्या होता है, दिस इज एसिटाबुलर फोसा, तो दिस इज एसिटाबुलर फोसा हो गया, ओके। देन यहीं पर ही क्या होता है, राउंड लिगामेंट, यहीं पर ही आपको राउंड लिगामेंट मिलेगा ऐसे, तो ऑफकोर्स राउंड लिगामेंट को भी कवर करेगा, ओके। एंड वापस फिर ये क्या हो गया, this is the both surface of acetabular labrum, and then फिर यहाँ पर क्या हो गया हमारा capsular ligament की इनर सरफेस, ओके। तो सारे का सारा, ये सारा का सारा क्या है, these are intracapsular part. पूरे के पूरे एक लाइन में बोलूँ ना, साइनोवियल मेम्ब्रेन कवर करती है पूरे के पूरे इंट्राकैप्सुलर चीज़ों को, except lunate surface and head of femur, और काम ख़त्म। तो ये तीनों क्या है, ये तीनों आपको पता ही होगा, दीज आर बोथ, ये मतलब ये तीनों क्या है, ये तीनों के तीनों हमारे इंट्राकैप्सुलर लिगामेंट है, ओके। मतलब ओवरऑल सारा का सारा इंट्राकैप्सुलर वाला पार्ट है except lunate surface and head of femur. तो ये सारी की सारी हमने बात कर ली capsular ligament की। एंड अब अगली वीडियो में हम आपसे बात करेंगे नंबर थर्ड, यानी कि एक्स्ट्रा capsular ligament के बारे में। हमने बताया था ना यहाँ पे ये तीन पॉइंट के अंदर पढ़ेंगे, इंट्रा कैप्सुलर, कैप्सुलर एंड अब बात करेंगे पाँच छः सात, यानी कि इलियोफिमोरल, इशियोफिमोरल एंड प्यूबोफिमोरल लिगामेंट के बारे में।